Assalamualaikum, Welcome to GFX Mentor, मैं आपका टीचर इम्रान और आज मैं कुछ छोटी सी चीज लेकर आया हूँ मैं मिस्स कर रही है था यार आपनों को बताना जो बिगनर्स वाली सीरीज सी उसमें से एक चीज रह गए थी यार I'm so sorry आज मैं अपने YouTube के कुछ कॉमेंट्स पढ़ा था तो उसमें एक मेरे वीवर ने बड़ा अच्छा मुझे एक लिंक दिया के सर ये बटन्स क्या करते हैं तो यार वो लेयर्स को अलाइन वाला रह गया था भाई तो आई ये शुरू करते हैं All right, welcome back So, मैंने यहां पर ये कुछ different type की layers like बना कर रखी वी है, these are simple vector shapes और अगर आप देखें तो इन में सबकी एक तो height equal है, बस width थोड़ीसी different है अगर आप Photoshop में अपनी layers को align करना चाहें तो ये जब आप move tool लेते हैं Move tool में यहां उपर ये buttons आ रहे होते हैं बाद अगर आप देखेंगे तो ये disabled रहते हैं अगर आप एक ही layer पर हैं अगर आप multiple layers को select कर लें किस तरह से मैंने यहां simply इस पर click किया हुआ है एक layer पर shift तबाके मैं यहां top वाली layer पर click कर रहा हूँ अब यह सारी layers selected हैं अब देखें तो यह सारे active हो चुके हैं यह वाले जो है align करने के लिए जब है जब आपके objects horizontally रखे हो और यह वाले इसलिए जब यूज होते हैं जब आपके objects vertically रखे हो अगर मैं यह click करूँगा तो यह सारे left align हो जाएंगे अगर मैं center पर click करूँगा तो center align and then of course यहां से right align अगर मेरे यह तमाम objects को मैं control T करके rotate कर दो अब यह सारे मेरे objects रखे हुए है horizontally तो अब अगर आप top है center है और यह bottom है यह इनके through आप अपनी layers को align कर सकते similarly अगर आप यहां पर आके देखें तो यह आपके पास spacing है आप इसके through spacing साही कर सकते हैं ठीक उसी तरह से जिस तरह से हम illustrator में भी align करते थे यहां पर भी option है हाँ अलबता अगर आपके पास एक object है तो मैं इस पूरे को group करके बंद कर रहा हूं और let's suppose मेरे पास एक object यह है right and इसको मुझे अपने image के center में लाना है obviously अब इसको तो हम अगर move करना चाहें तो देखें यहां पर यह सारे options disabled है क्योंकि यह a clear selected है आप simply यह कर सकते हो कि control a press कर दें मतलब select all अब जब selection बन जाएगी तो आप इस selection के through इसको align कर सकते हैं तो जरूरी नहीं कि स्रुप center में आप जा रहे हैं कि जी इस जगा के center में आ जाए like इतने portion के center में आ जाए या मिसाल के तोर पर आप अपना इसको half portion में करना चाहरे हैं so let's say मैं guide लेकर आ रहा हूं control arts करके मैंने rulers on की और मैं जैसी drag करके लाता हूं Photoshop में एक बड़ी अच्छी सी बात है कि आपके जो center पर जब पहुंचता है तो यहां पर एक हलका सा snap करता है right so मैंने यह half portion select कर लिया और अब अगर मैं इस half की selection बनाता हूं और अब मैं आ करके इसको center align कर सकता हूं like जितना portion आपने select किया होगा उस portion में आप इसको align कर सकते ह यह बस याद रखेगा अगर आपके पास एक layer है या multiple layers है अगर आप selection बनाते हैं तो selection के साथ यह align करेगा see this मैं अगर selection यहां बनाता हूं और अब मैं move tool से लेकर यहां पर आके select इसको center align करता हूं तो see this यह is selection के center में आ जाएगा तो I hope यह चोटी सी चीज़ आपनों को समझ में आई होगी और यह वीडियो भी पसंद आई होगी अगर पसाने तो please like करें और subscribe नहीं किया तो please subscribe करें thank you